यहाँ पे हम बात करेंगे एट प्रेजेंट मुझे ना स्पेशल वीडियो बनाना था एक्चुअली माधवन के कैरेक्टर पे। जी हाँ, शैतान में जो सबसे बड़ा कोई कैरेक्टर है तो वो शैतान का है, क्योंकि नाम ही फिल्म का शैतान है। R MADHAVAN को लेके क्रिटिक्स ने भी ये लिखा है कि R MADHAVAN literally has the audience audiences in choke hold ever since Shaitaan trailer drop. I don't think I can ever look at Maddie the same way again. He has transcended to new and in enviable heights of performance in this role. Yes, once the movie hits the cinemas, I am sure he will rock at box office. I mean, his role is, uh, his role will most discussed role. हाँ, इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कशन होगा, इस टाइप का रोल है, ऐसा हो सकता है। और अगर मैं बात करूँ ना दोस्तों, सच बोल रहा हूँ, इस मूवी में मैंने माधवन का जो ट्रेलर का जो लुक देखा ना, उसमें ना भाई कम से कम 10 से 11 उसके अलग-अलग रूप देखने को मिले। एक बार एकदम साइलेंट दिखाया है, एक बार ऐसे हंस रहा है कि मतलब हाँ मारो अपने पापा को तो वो मारती है, और, और खुद को मारो, ज़ोर से मारो, तो वो टाइप के जो कुछ अलग-अलग अंदाज देखे, हंस हंसा भी है वो, हाँ, एक तरीके से एक बार गुस्सा भी दिखाया है उसको, तो इसके बहुत से शेड्स देखने को मिले। एक ही कैरेक्टर में अच्छे खासे अवतार्स देखने को मिले, एंग्री वाला, गुस्से वाला, हाँ मतलब एक तो स्माइल कर रहा है, एक तो जानबूझ के चिढ़ा रहा है उस फैमिली को, देखो मैंने क्या किया, बेटी को तुम्हारे वशीकरण कर दिया, AjayDevgn को टॉन्ट मार रहा है या फिर हंस रहा है उस फैमिली की कंडीशन पे। तो एक अलग-अलग तरीके से एक चैलेंजिंग रोल, लेकिन बहुत ही बेहतरीन। और उन्होंने खुद ही क्रेडिट दिया है AjayDevgn को। ये तो आपने भी देखा होगा कि जिस तरीके से माधवन ने क्रेडिट दिया अजय सर को, वरना वो रोल अजय सर कर सकते थे, पर अजय सर ने तो खुद ही बोला कि मुझे समहाउ ऐसा लगा कि मो-, मैं वो सेवियर का रोल अच्छा करूँगा, तो इस रोल के साथ मुझे जस्टिस नहीं कर पाता मैं, तो मु-, मैं चाहता था कि कोई ऐसा जो इस रोल के काबिल है, एंड नो वंडर कि मैंने बहुत अच्छी चॉइस, आ, ली है। तो अजय सर भी हैप्पी है, अच्छा लगा देख के दोनों की बॉन्डिंग भी by the way. So at present तो यार मुझे माधवन के ही कैरेक्टर के बारे में, शैतान के बारे में बात करनी थी, आ, इसीलिए यहाँ पे अजय सर के बारे में ज़्यादा बात नहीं की है मैंने इस वीडियो में। हर एक कैरेक्टर के भी बारे में हम अलग-अलग वीडियोस लाएंगे, ओके। आ, कल शायद, कल बेटर है अजय सर के कैरेक्टर के बारे में फुल डिटेल चर्चा करेंगे। I don't think कि शैतान का ट्रेलर जब से आया है या फिर टीज़र भी, इनफैक्ट अजय सर के कैरेक्टर को लेके हमने बात ही नहीं की इस बार, तो करनी है बात, क्योंकि कल हम बात करेंगे कि दृश्यम 2 और इस कैरेक्टर में क्या फ़र्क है या फिर क्या सिमिलैरिटीज़ है, वो भी बात करेंगे। अजय सर वाला स्पेशल एपिसोड लाना पड़ेगा उसके लिए, क्योंकि फिर चर्चा बहुत बड़ी होगी ना। सो that's it मज़ा आया पर भाई, ये माधवन वाला एपिसोड मान के चलो ये। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए टेक केयर आपका क्या कहना है भाई इस खूंखार विलन के बारे में ज़रूर बताइए अपने शैतान के बारे में।